How to use your Snapchat application on your PC or laptop. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Guys आज की इस वीडियो में बात करते हैं कि आप snapchat एप्लीकेशन को अपने पीसी या laptop पर कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस यहाँ पर आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा होगा कि मैंने snapchat एप्लीकेशन इंस्टॉल किया है अपने computer के अंदर। तो गाइस इसके लिए मैंने एक emulator इंस्टॉल किया है अपने computer के अंदर, जिसका नाम है nox प्लेयर 6.6.1.2, जो कि लेटेस्ट वर्जन है इस emulator का। तो आपने nox emulator को इंस्टॉल कर देना है अपने computer के अंदर। सो गाइज़ आपने इसको कैसे इंस्टॉल करना है इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक भी मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। सो गाइज़ इसके लिए सबसे पहले आपने अपने laptop या computer में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। ओपन कर देने के बाद आपने यहाँ पर सर्च करना है nox प्लेयर, और nox प्लेयर को सर्च कर देने के बाद आपके पास ये जो फर्स्ट वेबसाइट आ जाएगी बिग nox डॉट कॉम, तो आपने इस वेबसाइट को ओपन करना है। इस वेबसाइट को आप जैसे ही ओपन करोगे गाइज आप लोगों के पास nox प्लेयर की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी बिग nox डॉट कॉम। यहाँ पर आपको स्क्रीन के ऊपर भी नज़र आ रहा होगा। तो आपने सिंपली यहाँ पर डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक कर देने के बाद आपके पास nox प्लेयर emulator download होना स्टार्ट हो जाएगी। सो गाइस सिंपली आपने इसको यहाँ से डाउनलोड करना है और डाउनलोड कर देने के बाद आपने इसको इंस्टॉल कर देना है। इंस्टॉल कर देने के बाद आपने nox प्लेयर को ओपन करना है और ओपन कर देने के बाद सबसे पहले आपने अपने जीमेल अकाउंट को लॉगिन करना है nox प्लेयर के अंदर। और लॉगिन कर देने के बाद गाइज आप लोगों ने सिंपली यहाँ पर सर्च करना है snapchat. सही है गाइज, snapchat को सर्च कर देने के बाद आपने snapchat को इंस्टॉल कर देना है और इंस्टॉल कर देने के बाद यहाँ पर आपके पास snapchat एप्लीकेशन आ जाएगी, जैसे कि यहाँ पर आपको स्क्रीन के ऊपर भी नज़र आ रहा होगा। तो आपने सिंपली snapchat एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करके ओपन करना है और ओपन कर देने के बाद आपने यहाँ पर लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपने यहाँ पर अपना यूज़र नेम लिखना है। उसके बाद आपने अपना पासवर्ड टाइप करना है और टाइप कर देने के बाद आपने लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। सो गाइज़ मैं इसको ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ और मैं इसको यूज़ करता हूँ अपने computer के ऊपर, लेकिन ये सिर्फ nox प्लेयर के अंदर ही चलता है आपका snapchat एप्लीकेशन। तो आपने snapchat एप्लीकेशन को अगर यूज़ करना है तो आपने nox प्लेयर को इंस्टॉल करना है, बट मेक श्योर गाइज़ कि आपने nox प्लेयर emulator को उसके ऑफिशियल वेबसाइट से इंस्टॉल करना है। आपने किसी भी थर्ड पार्टी वेबसाइट से इसको इंस्टॉल नहीं करना है। और यहाँ पर गाइज़ मैं आप लोगों को एक और चीज़ दिखा दूँ। यहाँ पर आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा होगा nox प्लेयर snapchat को सपोर्ट करता है। और यहाँ पर अगर आप इस पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर दें तो यहाँ पर आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा होगा download Nox on your computer through a browser, install the Nox emulator on your computer और laptop, run it, sign in to your Google account on Nox emulator, open Google Play Store and search for Snapchat, download Snapchat on Nox emulator and install it, open Snapchat on Nox emulator and start running it. तो गाइज़ ये इसको सपोर्ट करता है snapchat को, और ये मेथड है snapchat को यूज़ करने का कि आपने किस तरह snapchat को यूज़ करना है nox emulator के ऊपर।
सो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। आप इसी तरह snapchat को यूज़ कर सकते हैं अपने laptop या computer के ऊपर। गाइज़ आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू tutorial के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.